गाय, बैल, भैंस ये कुछ ऐसे जानवरों के नाम हैं जिनके सर पर सींग मौजूद होते हैं और इन्हीं की वजह से हमें इनसे थोड़ा डर भी लगता है। आपने अक्सर ही अपने घरों के आसपास की गलियों में लंबे लंबे सींगों वाले गाय बैल देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको ऐसे जानवर दिखाने जा रहे हैं जिनके सींगों को देखकर आप चौंक जाएंगे। आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहे हैं ten arts with the biggest horns in the world. तो फिर देर किस बात की, आइए शुरू करते हैं। Number ten, Ankole long horn cattle. Central Africa में पाए जाने वाले एनकॉल लॉन्ग हॉर्न कैटल, जिन्हें एनकॉल वात्सुसी भी कहा जाता है, अलग अलग रंग जैसे कि ब्राउन, ब्लैक या फिर ग्रे रंग में पाए जाते हैं, जिनमें से ब्लैक कलर सबसे ज्यादा कॉमन है। ये जानवर बेहद शक्तिशाली होते हैं और इनके सर पे मौजूद सींग इनकी खासियत है। ये सींग एक पॉइंट आठ मीटर तक लंबे हो सकते हैं और इनका वजन छह से आठ किलो तक होता है। ये जानवर शाकाहारी होते हैं और आपको इनसे डरने की जरूरत नहीं, लेकिन इनसे पंगा लेना कोई समझदारी वाली बात नहीं होगी, क्योंकि अपनी शक्ति और सींगों से ये किसी का भी भरता बना सकते हैं। Number nine, Rhino. ज्यादातर अफ्रीका में पाए जाने वाले Rhino दुनिया के सबसे बड़े मैमल में से एक माना जाता है। इनका वजन सात से एक हजार पाउंड तक हो सकता है। Rhino राइनोसार्स स्पीसीज का हिस्सा है, जिसमें व्हाइट, ब्लैक और इंडियाना राइनोस आते हैं। Rhino की नाक पर एक विशाल सींग मौजूद होता है जो कि दूसरे जानवरों से अपना बचाव करने के काम में आता है। इसकी सींग दो मीटर से चार मीटर तक लंबी हो सकती है। किसी किसी Rhino के पास दो सींग होते हैं, किसी Rhino के पास एक सींग होता है और किसके पास दो, ये उनकी स्पीसीज के ऊपर निर्भर करता है। पर सींग एक हो या दो, किसी भी जानवर के लिए Rhino का मुकाबला करना उतना ही मुश्किल होगा। Number eight, Capra ibex. Capra ibex, जिन्हें आप अल्पाइन ओबेक्स के नाम से भी पुकार सकते हैं, वाइल्ड गोआट की ही स्पीसीज का एक पार्ट है। ये जानवर स्वभाव से बड़े ही चंचल होते हैं और इंसानों के साथ इनका व्यवहार काफी अच्छा होता है। इनसे दोस्ती करना आपके लिए आसान है और ये भी आपसे दोस्ती करने के लिए बेचैन रहते हैं। कैप्रा आइबेक्स की सींगों की लंबाई की बात की जाए तो इनकी लंबाई साठ से सत्तर सेंटीमीटर होती है और वजन के मामले में पंद्रह किलो तक का वजन छू सकते हैं। चट्टानों में रहने वाला ये जानवर शाकाहारी है और अपने खाने में घास या फूल जैसी चीजों का सेवन करता है। Number seven, Blackbuck. पहाड़ों में बसने वाले Blackbuck अक्सर ही ऐसी चीजों पर रहना पसंद करते हैं जहां पर भारी मात्रा में घास या अन्य तरह के पेड़ पौधे उपलब्ध हों, क्योंकि ये इन्हीं को खा के अपना गुजारा करते हैं। इन्हें चट्टानों पर चढ़ने का काफी अनुभव होता है और ये बिना किसी दिक्कत के पहाड़ों में मंडरा सकते हैं। इनकी यही खूबी इन्हें अन्य शिकारी जैसे लेपर्ड से भागने में मदद करती है, क्योंकि उनके लिए चट्टानों पर दौड़ना बड़ा ही मुश्किल होता है। Blackbuck दिखने में छोटे होते हैं, लेकिन इनके सर पर मौजूद सींग एक सौ बावन सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। इनकी सींगों की खास बात यह है कि ये सीधे होने के बजाय एक स्पाइरल शेप के होते हैं, जो कि और किसी जानवर में दिखने को नहीं मिलता। Number six, Rasputin goat. गोट की ही स्पीसीज में मौजूद एक और जानवर रेस्पुटिन गॉट हमारे लिस्ट में नंबर छह पर आता है। इनका हॉर्न स्प्रेड बाकी सभी गॉट के मुकाबले सबसे ज्यादा होता है और इसी वजह से इन्हें दो हज़ार सत्रह में Guinness Book of the World Record में भी डाला गया था। ये जानवर ऑस्ट्रिया में पाए जाते हैं, पर इनको खास सिर्फ और सिर्फ इनके सींग ही नहीं, इनके चेहरे पर मौजूद ये घनी और लंबी दाढ़ी भी बनाती है। जरा देखिए कैसे इनकी ये काली चमकीली दाढ़ी दिखने में बेहद शानदार लगती है। तो बताइए साथियों, क्या आप कभी अपनी जिंदगी में रेस्पुटिन गॉट को देखना चाहेंगे या नहीं? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। Number five, Scimitar horned oryx. Scimitar horned oryx Africa के रेगिस्तान क्षेत्र में पाया जाता है। इसे the great steppe के नाम से भी जाना जाता है। ये अक्सर सफेद रंग के होते हैं और इनके पीठ और गर्दन पर रस्टी ब्राउन कलर के बाल होते हैं। यह एकमात्र ऑरिक्स है जिसके सींग पीछे की ओर मुड़े होते हैं और इन सींगों की लंबाई एक से एक पॉइंट दो मीटर तक होती है। ये जानवर झुंड में घूमते हैं और अक्सर ही घास या अन्य पौधों का सेवन करते हैं। ऑरिक्स कई दिनों तक पानी के बिना रह सकता है और ये ज्यादातर रात या शाम के समय एक्टिव होते हैं। Number four, three horned cow. नाम देख के तो आप चौंक गए होंगे। ज्यादातर हम सभी लोगों ने अपने आसपास दो सींगों वाली गाय को ही देखा है। तो चलिए फिर आज आपको दिखाते हैं तीन सींगों वाली गाय। तीन सींग वाली गाय यानी कि थ्री हॉर्न्ड काउ के पास एक तीसरा सींग होता है जो कि इनके सर के बीच से निकलता है, जिसकी वजह से ये थोड़ी थोड़ी यूनिकॉर्न जैसे दिखाई पड़ती हैं। इस तरह की गाय बहुत कम देखने को मिलती हैं, इसलिए कई जगहों पर इनकी पूजा भी की जाती है। Number three, Giant eland. Giant eland को लॉर्ड डबी ईलैंड के नाम से भी जाना जाता है। Giant Eland मृग की सबसे बड़ी प्रजाति है जिसके शरीर की लंबाई दो सौ बीस से दो सौ नब्बे सेंटीमीटर तक होती है। Giant Eland शाकाहारी जानवर हैं जो घास पौधे खाते हैं। ये अक्सर ही सेंट्रल अफ्रीका में पाए जाते हैं। इनके सींग नीचे से घूमे हुए और ऊपर से सीधे होते हैं। बात करें अगर इनके सींगों की लंबाई की तो एक मेल ईलैंड के सींगों की लंबाई एक सौ तेईस सेंटीमीटर तक होती है और एक फीमेल ईलैंड के सींग की लंबाई सत्तर सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। Number two, Bharal. Bharal को नीली भेड़ भी कहा जाता है। यह उच्च हिमालय का मूल निवासी है। ये भारत, भूटान, म्यांमार, चीन और पाकिस्तान जैसे राज्यों में पाए जाते हैं। इनके भर का रंग स्लेट ग्रे रंग का होता है, लेकिन इनकी छाती और आगे की दो टांगे काले रंग की होती हैं। Bharal पूरे दिन एक्टिव रहते हैं और अपना समय पहाड़ी ढलानों पर भोजन करने में, आराम करने में व्यतीत करते हैं। Bharal सोशल एनिमल है और इनके झुंड में पाँच से चार सौ Bharal तक मौजूद होते हैं। एक मेल Bharal के सींग घुमे हुए होते हैं और इनकी लंबाई एक सौ तीस सेंटीमीटर तक होती है। यही फीमेल Bharal के सींग ज्यादातर सीधे होते हैं और एक मेल Bharal के मुकाबले फीमेल Bharal के सींग छोटे होते हैं। Number one, Texas Longhorn. Texas Longhorn एक ऐसा जानवर है जो अपने विशालकाय सींगों के लिए ही जाना जाता है। हालांकि ये नस्ल विलुप्त होने के काफी करीब आ गई है, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स फॉरेस्ट सर्विस की वजह से बीसवीं सदी में इनकी तादाद में वृद्धि देखने को मिली।
ये जानवर बीस साल की उम्र तक जीवित रह सकते हैं और इनका दूध आम कैटल के दूध से बेहतर होता है, इसलिए इनका इस्तेमाल फार्म्स में भी किया जाता है। एक नजर इनके सींग पर डालिए, इनकी सींग बाकी किसी भी जानवर के सींगों से ज्यादा बड़े होते हैं और ये इसी चीज के लिए मशहूर हैं। इनके ये विशाल सींग दो पॉइंट पाँच मीटर के दायरे में फैले होते हैं और इसलिए ये आ जाते हैं हमारे लिस्ट में नंबर वन पे। तो दोस्तों ये थे दुनिया के सबसे बड़े सींगों वाले दस जानवर। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही में बताइए कि इनमें से कौन सा जानवर आपको सबसे ज्यादा डरावना लगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ऐसी और वीडियोस का मजा लेने के लिए subscribe कीजिए हमारे इस चैनल को।
करा सारा।
इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं, आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.